ओके स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं टर्म्स इन्वॉल्व इन thermodynamics में। Thermodynamics में कौन कौन से टर्म्स यूज होते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि थर्मोडायनामिक्स की अपनी एक दुनिया है। मतलब थर्मोडायनामिक्स में जो टर्म्स आप यूज़ करोगे वो स्पेसिफिकली थर्मोडायनामिक्स या Chemical thermodynamics ये चैप्टर से ही ओरिएंटेड होंगे। थर्मोडायनामिक में एक यूनिवर्स होता है, यूनिवर्स, और यूनिवर्स जो है वो दो चीज़ों से बना है। यूनिवर्स के अंदर है सिस्टम और उसके साथ साथ है surrounding. Universe is made up of system and surrounding. पूरी ये जो सर्कल है समझ लो ये आपका क्या है, यूनिवर्स है। This whole part is universe. तो यूनिवर्स के अंदर दो चीज़ें हैं, सिस्टम है और दूसरा है सराउंडिंग। तो बच्चों हम लोग सबसे पहले ये देख लेते हैं सिस्टम क्या होता है और सराउंडिंग क्या होता है। तो firstly we will see what is system. Okay, what is system? System क्या होता है? तो सबसे पहले देखो बच्चों, ये हमने एक बड़ा सा जो सर्कल है समझ के चलते हैं ये मेरा क्या है, यूनिवर्स है, पूरा यूनिवर्स है। अब इस यूनिवर्स के अंदर एक छोटा सा हिस्सा, it is a small part, okay, एक छोटा सा हिस्सा, ये हिस्सा जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो, जिसको आप देख रहे हो, जिसके अंदर होने वाले चेंजेस को आप नोटिस कर रहे हो, that is known as a system. Normal simple terms में समझते हैं। देखो बच्चों, जब हम इसको सिंपल टर्म्स में समझे ना, I will tell you कि जैसे कि आप अभी आप क्लासरूम में बैठे होते हो, ठीक है, तो क्लासरूम में बहुत सारे बच्चे भी हैं। अब उसमें आप सब लोग क्या करते हो, ध्यान से सिर्फ अपने टीचर को सुन रहे हो या आपका जो टीचर पढ़ा रहा है आप बोर्ड पे देख रहे हो। तो तुम्हारा उस समय ऑब्जर्वेशन कहाँ पे है, उस बोर्ड पे या आपके टीचर पे वो क्या बोल रही है। तो उस समय जब आप अपने टीचर को सुन रहे हो, that time system जो है वो आपकी टीचर और आपका बोर्ड हो जाएगा। अपार्ट फ्रॉम that, okay, अगर मेरे सामने एक स्मॉल कप ऑफ टी है और मैं उसी कप ऑफ टी को बार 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 ऑब्जर्व कर रही हूँ, तो I will tell you वो जो कप ऑफ टी है वो आपका ऑब्जर्वेशन है। उसके अलावा उस रूम में जितनी भी चीज़ें हैं, उस रूम के बाहर जो कुछ है, that all is surrounding for you. कोई भी ऐसी चीज़ जिसको आप देख रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो at a particular instant of time, वो आपका सिस्टम होता है। उसके अलावा जैसे कि अभी हम एक रूम में बैठे हुए हैं, ठीक है, तो हम इस रूम में होने वाली चेंजेस को नोटिस कर रहे हैं। ये रूम मेरे लिए क्या हो गया, सिस्टम हो गया। बट रूम के बाहर, दरवाजे के बाहर क्या हो रहा है इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सो that particular thing, वो दरवाजे के बाहर की जो दुनिया है वो आपके लिए क्या हो गई, सराउंडिंग हो गई।
बच्चों, सिस्टम हमेशा छोटा होता है, यूनिवर्स के अंदर का स्मॉल पार्ट, छोटा सा हिस्सा, small part, okay, which is under observation is known as a system. अब यूनिवर्स में से सिस्टम को अगर तुम निकाल दो तो उसके बाद जो भी बाकी बची हुई चीज़ें हैं, the whole part of a universe is known as a surrounding. उसको हम क्या बोलते हैं? Surrounding. Now we will write down कि क्या डेफिनेशन है सिस्टम का और क्या डेफिनेशन है सराउंडिंग का। सिस्टम हो या सराउंडिंग हो, दोनों यूनिवर्स का ही हिस्सा है। So we will write down a part of a universe, a part of universe which is under observation, which is under observation. A part of a universe which is under observation is known as a system. मतलब उसके अंदर होने वाली छोटी मोटी चीज़ों को आप नोटिस करो। जैसे एक एंट चल रही है रूम में और आप उसी एंट को देख रहे हो, तो वो एंट आपका उस टाइम पे क्या हो गया? सिस्टम हो गया। बट बच्चों, सिस्टम चेंज होते रहेगा टाइम टू टाइम। अब ज़रूरी, जैसे कि अगर अभी आपके सामने केमिस्ट्री की टीचर है तो ये केमिस्ट्री जो मैं हूँ वो आपके लिए सिस्टम हो गई। अभी थोड़ी देर बाद कोई और आ जाएगा तो आपका सिस्टम क्या हो जाएगा? बदल जाएगा। आप घर में जाओगे अपने रूम में, आपका सिस्टम बदल जाएगा। कोई भी ऐसी चीज़ जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो वो आपके लिए सिस्टम है। और सिस्टम के बाद है सराउंडिंग। सराउंडिंग क्या है बच्चों? What is surrounding? Universe का वो बचा हुआ हिस्सा, सिस्टम को निकाल दो, सिस्टम को निकाल दो यूनिवर्स में से, तो बाकी जो भी बचा हुआ है उसे हम क्या बोलते हैं? Surrounding. Remaining part of a universe, remaining part of universe apart from system, apart from system is called as surrounding, is called as surrounding. System को निकाल दिया जाए यूनिवर्स में से तो जो भी बाकी की चीज़ें हैं वो क्या हो जाती हैं? सराउंडिंग हो जाती हैं। बच्चों, सराउंडिंग बहुत बड़ा है, लाइक सराउंडिंग में आपका पूरा अर्थ, पूरा यूनिवर्स आ जाएगा, you know that. But क्या सराउंडिंग को पढ़ना पॉसिबल है? नहीं। हमारा जो चैप्टर में फोकस होगा वो हमारा फोकस जो होगा वो सिस्टम के ऊपर होगा, वो छोटे से हिस्से के ऊपर है जिसको हम क्या कर रहे हैं बच्चों? ऑब्जर्व कर रहे हैं। अब सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करने के लिए अभी हमारे पास एक और वर्ड है which is known as a boundary.
बाउंड्री और बाउंड्री लाइन, ठीक। देखो बच्चों, अब अगर हम लोग देखें, ये मेरा पूरा यूनिवर्स है, ये सराउंडिंग और ये सिस्टम है, ठीक है। तो इस सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में एक इमेजिनरी लाइन होती है, एक इमेजिनरी लाइन है, एक्चुअल में कोई लाइन नहीं है, but it is an imaginary line. जैसे कि अभी मेरा पूरा ध्यान इस क्लासरूम में है, तो इस दरवाजे के बाहर जो भी चीज़ें हैं वो मेरे लिए क्या है, सराउंडिंग है। या मैं अभी सिर्फ इस तरफ सामने की तरफ फोकस कर रही हूँ, तो इस तरफ और इस तरफ बाकी सारी चीज़ें मेरे लिए क्या हो गई, सराउंडिंग हो गई। तो सिस्टम और सराउंडिंग को जो एक इमेजिनरी लाइन सेपरेट करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, boundary line. A imaginary line, a imaginary line which separate system and surrounding is known as a boundary line. उसी को हम क्या बोलते हैं, boundary line. Now students, you have seen कि thermodynamics क्या होता है, फिर आपने उसका limitation देख लिया, और इस चैप्टर में आपको बार बार ये वर्ड्स आएंगे, सिस्टम एंड सराउंडिंग, बहुत बार आपको सुनने मिलेगा। तो जब भी आप सिस्टम सुनते हो that means आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए, कोई भी ऐसी चीज़ जिसको मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ, जिसको मैं देख रही हूँ, उसको हम सिस्टम बोलते हैं। सिस्टम को निकाल दिया जाए तो यूनिवर्स की बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो मेरे लिए क्या हो जाएंगी, सराउंडिंग हो जाएंगी। Now students, इसके बाद हम क्योंकि सिस्टम पे ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, जो हमारा नेक्स्ट टाइप होगा उसकी हम बात करेंगे। That is known as a, my next topic is a types of system. We are going to talk about types of system. Student, what is type of system? Let us see. तीन तरह के सिस्टम होते हैं, वन बाय वन हम लोग उस सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं। First type of a system is known as a open system. पहले सिस्टम को जो है हम बोलेंगे ओपन सिस्टम। हम इसे पहले एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं, फिर आपको क्या लिखना है ओपन सिस्टम में वो बाद में देखते हैं। बच्चों देखो, अगर हमने एक कप ऑफ टी ले लिया, एक चाय का कप ले लिया, ठीक है, ये मेरे पास एक कप ऑफ टी है और इस कप ऑफ टी के अंदर हमने प्लेस कर दिया है वार्म टी।
इसके अंदर वार्म टी है। तो बच्चों क्या होगा अगर ये वार्म टी है तो धीरे धीरे you will see यहाँ से इवोपरेशन का प्रोसेस होगा। देखो बच्चों, let us सी, अगर हम आपने डे टू डे लाइफ में ये बार बार देखते हो, अगर एक गर्म चाय की कप को बाहर रख दिया जाए तो होता क्या है, थोड़ी देर बाद वो ठंडा हो जाता है। ठंडा हो जाता है मतलब चाय के अंदर जो हीट था, वो जो तुम्हारे चाय के अंदर हीट था वो क्या हो गया, बाहर तुम्हारे सराउंडिंग में चला गया। ये जो कप है ना बच्चों, ये कप ऑफ टी मेरा सिस्टम है, इसके बाहर की जितनी भी दुनिया है वो क्या हो गई बच्चों, सराउंडिंग हो गई। तो यहाँ से क्या हो रहा है, हीट ट्रांसफर होता है, मतलब इधर से हीट क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है, और I can say energy transfer is taking place. High से कहाँ पे जा रहा है, लो की तरफ। इसके अलावा यहाँ से तुम देख रहे हो चाय में से इवोपरेशन होता है, ये सब आप देख चुके होगे अपने डे टू डे लाइफ में। तो चाय के अंदर से क्या निकल रहा है, मैटर, और ये सब किधर जा रहा है, सराउंडिंग में। मतलब तुम्हारे इस कप ऑफ टी में से एनर्जी भी जा रही है और मैटर भी जा रहा है। कहाँ पे जा रहा है बच्चों, सराउंडिंग में जा रहा है। ओपन सिस्टम क्या होता है, इन ओपन सिस्टम में there is an exchange of energy and matter. Open system, क्योंकि ये कप, चाय का कप खुला हुआ है तो एनर्जी एक्सचेंज हो रहा है, मतलब बाहर की, इसके अंदर की एनर्जी बाहर जा रही है और इसके अंदर का मैटर किधर जा रहा है बच्चों, बाहर जा रहा है। तो what we will write down in open system, open system में there is an exchange, there is an exchange of energy and matter, energy and matter between system and surrounding. Okay बच्चों, ये आपका हो गया बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग। अगर सिस्टम से चीज़ें जा रही हैं सराउंडिंग की तरफ तो it is a open system. अब क्या हो गया, आप परेशान हो रहे हो, आप टी लवर हो और आपका चाय कम हो रहा है, इवोपरेशन हो रहा है, तो आपने इसे परेशान होके हम सेकेंड टाइप का सिस्टम देखते हैं। Second type of a system is known as a closed system. अब क्या हो रहा है बच्चों, आपको बहुत आपने क्या किया, ये जो आपका ओपन कप ऑफ टी था, इस ओपन कप ऑफ टी के ऊपर आपने ढक्कन लगा दिया, you placed a lid, और जो इवॉपरेशन हो रहा था आप उसको रोक रहे हो, because आपको नहीं चाहिए कि आपका जो टी है वो इवॉपरेट होके बाहर जाए। अब इसके अंदर भी, इस कप के अंदर भी हमने क्या रखा है बच्चों, इस कप के अंदर भी हमने वार्म टी रखा है। तो बच्चों क्या आपने देखा है डे टू डे लाइफ में अगर आपने एक चाय की कप को ढक दिया तो क्या अब वो चाय का कप ठंडा नहीं होगा? थोड़ी देर बाद क्या हो जाएगा, जैसे ओपन में ये ठंडा हो गया था बिल्कुल उसी तरह से ये क्लोज में भी ठंडा हो जाएगा, शायद 1-2 मिनट ज़्यादा लगेंगे। तो यहाँ पे students you will see energy तो बाहर जा रही है, एनर्जी बाहर जा रही है, एनर्जी जा रहा है कहाँ पे, सराउंडिंग में, लेकिन जो मैटर था इसके अंदर का वो बाहर नहीं जा पा रहा है। मैटर जो है बच्चों वो अंदर ही रह गया, इवॉपरेशन हो रहा है, दोबारा से कंडेंसेशन हो रहा है। चाय के कप के ऊपर ढक्कन रख दोगे तो जब आप थोड़ी देर बाद हटाओगे you will see droplets ऊपर जमा है, और तुम थोड़ी देर बाद नहीं रखोगे तो वो ड्रॉपलेट ठंडे होके क्या हो जाएंगे बच्चे, दोबारा से कप में ही चले जाएंगे। तो क्लोज सिस्टम में क्या होता है, क्लोज सिस्टम का एग्जाम्पल है क्लोज कप ऑफ टी। यहाँ पे there is exchange of only energy, there is an exchange of only energy but not matter, matter exchange नहीं हो रहा है बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग। यहाँ पे बच्चों सिर्फ एक्सचेंज ऑफ एनर्जी हो रहा है, चाय ठंडी हो रही है, मतलब तुम्हारे कप ऑफ टी से एनर्जी किधर चली गई, सराउंडिंग में चली गई, लेकिन मैटर बाहर नहीं जा पा रहा है। क्यों? क्योंकि आपने उसको क्या कर दिया है, पूरी तरह से क्लोज कर दिया है। ये तुम्हारे पास दो टाइप का सिस्टम हो गया। ये जो तुम्हारा एग्जाम्पल है ओपन सिस्टम का, ओपन सिस्टम का जो एग्जाम्पल है बच्चों that is an open cup of tea, और इसके अंदर वार्म टी है स्टूडेंट्स। और क्लोज सिस्टम का एग्जाम्पल है क्लोज्ड कप ऑफ टी। अब लास्ट जो हमारा थर्ड टाइप का सिस्टम होगा उस सिस्टम के बारे में अगर हम लोग बात करें तो my third type of a system is known as isolated System, isolated system. बच्चों आइसोलेटेड सिस्टम में now you are a tea lover person, आपका चाय बार बार ठंडा हो रहा है, आप गर्म करने जा रहे हो, तो ये सबसे बचने के लिए आपने क्या कर दिया, इसका मैं फिगर यहाँ पे बना रही हूँ। आपने एक थर्मल फ्लास्क ले लिया, ठीक है, जिसको आइसोलेशन प्रोवाइड किया हुआ है, ऊपर से भी क्लोज है। ये हमारे पास जो है this is my thermal flask. अब आपने इस थर्मल फ्लास्क के अंदर कप चाय को प्लेस कर दिया, टी को प्लेस कर दिया, वार्म टी को ही रखा। बट क्या हो रहा है बच्चों, ना तो इसके अंदर से मैटर बाहर जा पा रहा है क्योंकि ये ढका हुआ है, तो मैटर भी अंदर है, और क्योंकि आइसोलेटेड है इसके अंदर से एनर्जी भी बाहर नहीं जा पा रही है। Everything is inside the thermal flask, और इसी की वजह से क्या हो रहा है, ना तो एक्सचेंज ऑफ एनर्जी हो रहा है और ना ही एक्सचेंज ऑफ मैटर हो रहा है। तो आइसोलेटेड सिस्टम में क्या होता है, there is no exchange, there is no exchange of what, energy and matter. किसके बीच में बच्चों, बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग। इस समय पे आपका जो ये कप ऑफ टी था, ओपन क्लोज और थर्मल फ्लास्क, ये सिस्टम था, इसके अलावा बाहर जो भी है वो क्या है, सराउंडिंग है। तो आज के लेक्चर में बच्चों हमने क्या पढ़ा है, हमने ये देखा है कि Chemical thermodynamics में हमें क्या पढ़ना है, एनर्जी कन्वर्जन की बात करनी है। फिर हमने क्या देखा, तीन Limitations देखा। पहला Limitations है कि रेट ऑफ रिएक्शन से नहीं फ़र्क पड़ता है, कितना टाइम लगेगा रिएक्शन को कंप्लीट होने में, डजेंट मैटर, किस तरह से रिएक्शन कंप्लीट हो रहा है, कौन सा पाथ फॉलो कर रहा है, नहीं फ़र्क पड़ रहा है। मैक्रोस्कोपिक क्वांटिटी है, मतलब छोटी छोटी चीज़ों को कंसीडरेशन में नहीं लेता है। फिर हमने देखा कि क्या टर्म्स इन्वॉल्व होंगे ये चैप्टर में, तुम बार बार सिस्टम और सराउंडिंग पढ़ोगे। तो थर्मोडायनेमिक की दुनिया को हम यूनिवर्स बोलते हैं। यूनिवर्स कितनी चीज़ों से बना हुआ है, दो चीज़ों से। पहला क्या है बच्चों, सिस्टम, दूसरा क्या है बच्चों, सराउंडिंग। तो सिस्टम क्या है, वो यूनिवर्स का हिस्सा जिसको मैं देखती हूँ, जिसको मैं ऑब्जर्व करती हूँ, जिसके अंदर होने वाले चेंजेस को मैं नोटिस करती हूँ, वो मेरे लिए क्या हो गया बच्चों, सिस्टम हो गया। फिर सराउंडिंग क्या है, यूनिवर्स का वो सारा हिस्सा सिस्टम को निकाल दिया जाए जिससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं, सराउंडिंग बोलते हैं। बाउंड्री लाइन क्या है बच्चों, एक इमेजिनरी लाइन, इमेजिनेशन है जो हमारे सिस्टम और सराउंडिंग को क्या कर रहा है स्टूडेंट, सेपरेट कर रहा है। फिर तुम्हारे पास आ गया student types of system, open system, close system and isolated system. बच्चों ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल है open cup of tea. Matter भी बाहर जा रहा है, मतलब कप के अंदर से चीज़ें भी बाहर जा रही हैं, और एनर्जी मतलब कप तुम्हारा जो है वो धीरे धीरे ठंडा हो रहा है तो एनर्जी भी और मैटर भी दोनों का एक्सचेंज होता है, both exchange of matter and energy. Close में क्या होता है, मैटर बाहर नहीं जा पा रहा है क्योंकि आपने उस कप पे क्या लगा दिया है, ढक्कन लगा दिया है, लिड लगा दिया, तो मैटर नहीं, there is no exchange of matter but only energy. चाय फिर भी ठंडी हो रही है। और लास्ट में आपने परेशान होके क्या किया, इसको थर्मल फ्लास्क में डाल दिया। अब तो ना तुम्हारा मैटर बाहर जा रहा है और ना इसके साथ साथ तुम्हारा बच्चों जो है एनर्जी बाहर जा रही है, और इस वजह से तुम्हारा चाय जो है वो हमेशा गर्म रहेगा for 24 hours of for particular time. ये हमने देख लिया टाइप ऑफ सिस्टम। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में we are going to see what are the properties of system and state function and path function. Okay, thank you.